हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नरेंद्र पाल आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target teacher exam study पे। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे reet 2021 हिंदी सब्जेक्ट के अंतर्गत प्रैक्टिस नंबर वन। तो दोस्तों 26 एग्जाम को पेपर जो आपका है, तो दोस्तों आपको पेपर मोस्टली उम्मीद करता हूं कि पेपर दोस्तों आपका प्रैक्टिस सेट से ही काफ़ी क्वेश्चन मिल जाए। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप रीट की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन शीघ्र ही मिल सके। साथ में दोस्तों वीडियो आप शुरू से अंत तक देखिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न है, अभ्यागत शब्द में कौन सा उपसर्ग है? आपके पास दोस्तों ऑप्शन है आपके पास में आ, दूसरा है अभ्य और तीसरा सी ऑप्शन है अभ्या और डी ऑप्शन है अभि। तो दोस्तों अभ्यागत में अभि उपसर्ग है, यहाँ पे आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, बालक की प्रारंभिक शिक्षा उसकी मातृभाषा में दी जाए या किसका मानना था? ऑप्शन आपके पास में है महात्मा गांधी का और बी ऑप्शन है फ्रॉबेल का, सी ऑप्शन है मॉन्टेसरी का, डी ऑप्शन है किलपैट्रिक का। तो दोस्तों ये मानना था महात्मा गांधी का। तो दोस्तों आपसे उम्मीद करता हूं दोस्तों आप बताएंगे कि कितने प्रश्न मेरे तीस में से दोस्तों कितने प्रश्न सही हुए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पे सही हो जाएंगे, तो वहाँ आप अधिकतम तीस प्रश्न भी कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, करपट का तद्भव रूप क्या है? ऑप्शन आपके पास में है कपड़ा है, कपट है, कारपेट है, कपूर और कपड़ा। दोस्तों आपको बताना है करपट का तद्भव रूप क्या हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, कपड़ा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों प्रश्न है, समष्टि का विलोम शब्द क्या होगा? ऑप्शन आपके पास में है विशिष्ट होगा, बी ऑप्शन है व्यष्टि होगा और सी ऑप्शन है अशिष्ट होगा, डी ऑप्शन है अपुष्टि होगा। तो दोस्तों बताना है कि यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच है, नेत्रहीन किस समास का उदाहरण है? आपको बताना है नेत्रहीन दोस्तों है ये किस समास का उदाहरण है। ऑप्शन आपके पास में है द्वंद्व समास, बी ऑप्शन है कर्मधारय समास और सी ऑप्शन है बहुव्रीहि समास, डी ऑप्शन है तत्पुरुष समास। तो दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच का आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, तत्पुरुष समास। नेत्रहीन में तत्पुरुष समास है। दोस्तों है मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? बताना है दोस्तों मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है। ऑप्शन आपके पास में है लालच देना, कर्ज देना, रिश्वत देना और डी ऑप्शन है वेतन देना। तो दोस्तों यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर छः का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, रिश्वत देना यानी मुट्ठी गर्म करना।
प्रश्न नंबर सात है, जो एक स्थान पर टिककर नहीं रहता है उसके लिए दोस्तों क्या है, उसके लिए बताना है एक शब्द कौन सा होगा। ऑप्शन आपके पास में है अस्थिर, बी ऑप्शन है अड़िंग, सी ऑप्शन है यायावर और डी ऑप्शन है गतिशील। तो दोस्तों यहाँ पे आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यायावर। जो एक स्थान पर टिककर नहीं रहता है उसके लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर आठ है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को मनाया जाता है, या छब्बीस सितंबर को मनाया जाता है, या पाँच सितंबर को मनाया जाता है, या ग्यारह सितंबर को मनाया जाता है। तो दोस्तों ये मनाया जाता है चौदह सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए दोस्तों कौन सा हो जाएगा। ऑप्शन आपके पास में है आशीर्वाद, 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 आशीर्वाद। तो दोस्तों यहाँ पे आपका आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, आशीर्वाद। नेक्स्ट है दोस्तों, पुनर्जन्म पुनर्जन्म शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो दोस्तों ऑप्शन आपके पास में है, ए ऑप्शन है पुनः प्लस जन्म, बी ऑप्शन है पुनर् प्लस जन्म, सी ऑप्शन है पुनः पुनर् प्लस जन्म और डी ऑप्शन है पुनः प्लस आजन्म। तो दोस्तों बताना है आपको कौन सा सही हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, पुनः प्लस जन्म। नेक्स्ट है दोस्तों प्रश्न नंबर ग्यारह है, टा वर्ग में किस प्रकार का व्यंजन है? तो दोस्तों टा वर्ग में आपको बताना है किस प्रकार का व्यंजन है, कांठ कांठ व्यंजन है, तालाबी व्यंजन है, मूर्धन्य व्यंजन है या दांत व्यंजन है। तो दोस्तों यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, मूर्धन्य व्यंजन। टा वर्ग जो है ये मूर्धन्य व्यंजन के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर बारह है, सूर्योदय शब्द का संधि विच्छेद क्या है? तो दोस्तों बताना है क्या हो जाएगा। ऑप्शन आपके पास में है सूर्य प्लस दय, सूर्य प्लस उदय, सूर्य प्लस उदय, सूर्य प्लस उदय। तो दोस्तों बताना है आपका कौन सा विकल्प सही होगा। तो दोस्तों प्रश्न नंबर बारह का आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सूर्य प्लस उदय। नेक्स्ट है, प्रयोजन का समानार्थी शब्द नहीं है। तो दोस्तों आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा शब्द नहीं है। दोस्तों हमें नहीं को ध्यान रखना होता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है हेतु, दूसरा ऑप्शन है उद्देश्य, सी ऑप्शन लक्ष्य और डी ऑप्शन है नियोजन। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है नहीं है, तो प्रश्न नंबर तेरह का डी ऑप्शन सही हो जाएगा, नियोजन।
नेक्स्ट दोस्तों प्रश्न नंबर चौदह है, क्या कहता है, मोहन आम खाता है में वाक्य का कौन सा रूप है? तो दोस्तों आपको बताना है कौन सा रूप है। ऑप्शन आपके पास में है भाववाच्य है, और बी ऑप्शन है कृतिवाच्य है, सी ऑप्शन कह रहा है कर्मवाच्य है, डी ऑप्शन कह रहा है अभयवाच्य है। तो दोस्तों मोहन आम खाता है तो यहाँ पे आपका हो जाएगा कृतिवाच्य, यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर पंद्रह है, कार्य के आरंभ में ही विघ्न पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो दोस्तों मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है क्या हो जाएगा। ए ऑप्शन है सिर पर सेहरा बांधा होना, बी कह रहा है सिर मारना, और सी कह रहा है सिर पर शैतान सवार होना, और डी कह रहा है सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना। तो दोस्तों यहाँ पे आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, डी ऑप्शन बिल्कुल आपका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों है प्रश्न नंबर सोलह है, हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? तो दोस्तों संज्ञा के आधार पर होता है, या प्रत्यय के आधार पर होता है, क्रिया के आधार पर होता है, या सर्वनाम के आधार पर होता है। तो दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह का आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये होता है संज्ञा के आधार पर हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण। नेक्स्ट दोस्तों प्रश्न नंबर सत्रह है, बहिष्कार का संधि विच्छेद क्या होगा? बहिष्कार का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन आपके पास में है बहि प्लस कार, बहि प्लस बहि प्लस कार, बहिष प्लस आकार, बहिर प्लस कार। तो दोस्तों आपको बताना है बहिष्कार का सही संधि विच्छेद क्या होगा। तो प्रश्न नंबर सत्रह का ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्न में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। तो दोस्तों पुल्लिंग शब्द का चयन करने ये तो किस प्रकार से करेंगे, इनको दोस्तों वाक्य में प्रयोग करके देख लेते हैं। ऑप्शन आपके पास में है लिखावट क्या दोस्तों पुल्लिंग है, मझधार क्या दोस्तों पुल्लिंग है, पहिया क्या दोस्तों पुल्लिंग है, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्या होते हैं, कहते हैं कि सीता की बहुत ही अच्छी लिखावट है। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, ये स्त्रीलिंग हो जाएगा। दोस्तों कहते हैं मेरी नाव मझधार में फंस गई। तो दोस्तों यहाँ पे मझधार क्या हो जाएगी, ये भी स्त्रीलिंग आपकी हो जाएगी। जबकि दोस्तों क्या कहते हैं कि पहिया मेरा बहुत तेज चल रहा है, या तो दोस्तों ये आपका पुल्लिंग में आ जाता है। तो कहने मतलब ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। दोस्तों सी पुल्लिंग पूछा गया था तो पहिया यहाँ पे आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों कह रहा है कि अलंकार में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। दोस्तों अलंकार पूछा गया है अनल, अली, अलम, अल। तो दोस्तों यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर 19 का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अलम क्या है, अलम अलंकार में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट है व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है। दोस्तों पूछा गया है कौन सा शब्द अशुद्ध है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन है ग्रहणी, जगत गुरु, विरहणी या विभीषण। तो दोस्तों आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ये आपका ऑप्शन हो जाएगा अशुद्ध। तो दोस्तों यहाँ पे डी ऑप्शन आपका अशुद्ध हो जाता है। नेक्स्ट है निमिष शब्द का पर्यायवाची बताइए। निमिष दोस्तों निमिष का पर्यायवाची पूर्ण होता है या छिद्र होता है या प्रकाश होता है, डी ऑप्शन है क्षण होता है। तो दोस्तों निमिष शब्द का पर्यायवाची क्षण होता है। प्रश्न नंबर 21 का आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद बताइए। तो दोस्तों निष्कपट का संधि विच्छेद है निह प्लस कपट, निस प्लस कपट, निह प्लस कपट, निस प्लस कपट। तो दोस्तों प्रश्न नंबर 22 का आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, निह प्लस कपट, निष्कपट का संधि विच्छेद सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हिंदी शब्द में कितनी बोलियां हैं। दोस्तों हिंदी शब्द में कितनी बोलियां हैं, ऑप्शन आपके पास में है 14, 18, 22 और 24। तो दोस्तों हिंदी शब्द हिंदी भाषा में अठारह कितनी बोलियां हैं, 18 बोलियां हैं। हिंदी भाषा में 18 बोलियां हैं। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कह रहा है रमणी में कौन सा पत्ते हैं। ऑप्शन आपके पास में है अनी पत्ते हैं, रम पत्ते हैं, इया पत्ते हैं या डी पत्ते हैं। तो दोस्तों रमणी में कौन सा पत्ते हैं, ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, अनी पत्ते हैं, रमणी में अनी पत्ते हैं। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 25 की बात करते हैं तो शहद शब्द है। दोस्तों बताना है आपको शहद शब्द क्या है, तो तत्सम शब्द है या तद्भव शब्द है या देशज शब्द है शब्द है या आगत शब्द है। तो दोस्तों जो सहज शब्द है ये आपका आगत शब्द हो जाएगा। दोस्तों ये आपका आगत शब्द हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द युग्म शब्द युग्म शुद्ध है। दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा शुद्ध है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको ध्यान देना है कौन सा सही है बताना है आपको। दोस्तों बारात कामा वसंत, क्या दोस्तों ये शुद्ध है? बी ऑप्शन कह रहा है बारात कामा वसंत, क्या ये शुद्ध है? डी सी ऑप्शन कह रहा है भारत कामा वसंत, क्या ये शुद्ध है? और डी ऑप्शन कह रहा है भरत बारात कामा वसंत। दोस्तों बताना है आपको कौन सा विकल्प शुद्ध है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, बारात कामा वसंत जो है ये आपको शुद्ध शब्द है, इस टाइप का लिखा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों अर्धस्वर कौन है। दोस्तों बताना है कि अर्धस्वर किसे कहते हैं, कौन से हैं, या कामा वा को कहते हैं, या ई कामा ऊ को कहते हैं, री कामा लू को कहते हैं, या री कामा स को कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, या कामा वा को अर्धस्वर कहते हैं।
नेक्स्ट है प्रश्न नंबर 28 कह रहा है निम्न में से वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है। दोस्तों किस में विशेषण का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन आपके पास में है सीता जाती है, मोहन फल खाता है, मेरा पेन लाल है, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्या है इसमें विशेषण बताना है, किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्या कहता है कि मेरा पेन लाल है, सी दोस्तों सी ऑप्शन सही हो जाएगा, मेरा पेन लाल है, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दोस्तों लाल क्या है, पेन की विशेषता बता रहा है, तो आपका सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है एक अनार सौ बीमार या एक क्या है। आपको बताना है यह क्या है, एक वाक्य है या एक मुहावरा है या वाक्यांश है या लोकोक्ति है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इसका आंसर सही हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यह एक लोकोक्ति है। दोस्तों अंतिम प्रश्न है आज practice set का, दानी में कौन सा विशेषण है। दोस्तों बताना है दानी में कौन सा विशेषण है। तो दोस्तों दानी में क्या संख्यावाचक विशेषण है या गुणवाचक विशेषण है या सर्वनामी विशेषण है या परिणामवाचक विशेषण है। तो दोस्तों दानी में गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, क्योंकि उसकी क्या है कि उसका गुण है दान करना। तो दोस्तों यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर 30 का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए साथ तथा इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करिए। दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।